Hello everyone, I welcome you on our YouTube channel. और आज हम बात करेंगे अपने क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री के चैप्टर नंबर तीन के बारे में। ये इस चैप्टर का पार्ट टू होने वाला है। बाकी सभी पार्ट्स का लिंक आपको आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नोट्स भी हमेशा की तरह नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो उन्हें देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए फिलहाल के लिए चैप्टर शुरू करते हैं। पिछले पार्ट के अंदर हमने ऊपर के चार टॉपिक्स डिस्कस कर लिए थे, बाकी के ये सभी टॉपिक्स दो टॉपिक्स को छोड़कर वो सब हम क्या करेंगे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और फिर लास्ट वाली वीडियो के अंदर हम क्या करेंगे, रिमेनिंग टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। इसी के साथ साथ मैं इस वीडियो का एक चौथा पार्ट भी बना दूंगा चैप्टर का, जिसके अंदर हम सारी जो भी इंपॉर्टेंट स्टोरीज़ वगैरह है इस चैप्टर के अंदर उनके बारे में डिस्कस कर लेंगे, जिससे कि आप क्या कर पाएंगे, सब कुछ रिलेट कर पाएंगे। तो फिलहाल के लिए इस चैप्टर को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस चैप्टर को समझने के लिए हमें ये समझना ज़रूरी है कि आखिर धर्मसूत्र और धर्मशास्त्र क्या है। ठीक है, तो देखिए हुआ क्या कि धीरे धीरे उस समय लोग आपस में मिलजुल कर रहने लगे, उनके बीच का इंटरेक्शन बढ़ा, ठीक है, समाज बड़े होने लगे, बड़े बड़े राज्य होने लगे। तो अब इन लोगों के बीच स्थिति सही बनी रहे, इसको रखने के लिए क्या करना था, कुछ नियम और कायदे कानून चाहिए थे। ठीक है, तो समाज में बदलती हुई परिस्थिति और लोगों के बीच बढ़ते मेलजोल को देखते हुए ब्राह्मणों ने क्या किया, कुछ नियम और कायदे कानून बना दिए। ठीक है, अब इन नियम और कायदे कानूनों को क्या कहा जाने लगा, आचार संहिता कहा जाने लगा। यानी ये जितने भी नियम और कायदे कानून थे ना, इन सबको क्या कहते थे, आचार संहिता कहते थे। इनका संकलन कब किया गया, यानी इन्हें कब बनाया गया, 520 ईसा पूर्व में। ये आपको याद रखना, ये ईसा पूर्व है। ठीक है, और फिर इन्हें लिखा गया किसके अंदर, धर्मसूत्र और धर्मशास्त्रों के अंदर, जो कि क्या थे, संस्कृत ग्रंथ थे। तो कहने का मतलब है कि जो धर्मसूत्र और धर्मशास्त्र है ना, वो क्या है, वो संस्कृत के ग्रंथ है, जिनके अंदर वो सभी नियम और कायदे कानून लिखे हैं जिसके अनुसार समाज को चलना चाहिए था। किसने बनाया था उन नियमों को, ब्राह्मणों ने बनाया था। ठीक है, और इसमें से जो एक सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ था वो कौन सा था, मनुस्मृति था। तो मनुस्मृति भी क्या है, एक धर्मशास्त्र या धर्मसूत्र है, ठीक है, जिसके अंदर जीवन जीने के तरीकों को लिखा गया है। ठीक है, तो हुआ क्या बेसिकली, एक बार मैं फिर से समझा देता हूँ कि लोगों के बीच का मेलजोल बढ़ा। अब स्थिति को सही बनाए रखने के लिए कुछ नियम कायदे कानूनों की ज़रूरत थी, तो ब्राह्मणों ने कायदे और कानून बनाए। इन्हें क्या कहा, आचार संहिता कहा, और इन्हें लिखा कहाँ पर, धर्मसूत्र और धर्मशास्त्रों में। और मनुस्मृति भी ऐसा ही क्या था, एक धर्मसूत्र और धर्मशास्त्र था। इसका संकलन कब किया गया, यानी मनुस्मृति को कब बनाया गया, तो इसे 200 ईसा पूर्व से 200 ईस्वी के बीच बनाया गया। यानी अगर ये ज़ीरो वर्ष है तो इसके 200 साल पहले से लेकर 200 साल बाद तक, यानी टोटल कितने साल लगे, 400 साल। अगर आपको ईसा और ईसा पूर्व समझ नहीं आ रहा है तो आप एक बार हमारी वीडियो देख सकते हैं, जो कि जिसका लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको टाइमिंग वगैरह सब क्लियर हो जाएगी।
तो अब इन धर्मशास्त्र और सूत्रों में क्या क्या बातें लिखी गई थी? तो देखिए, इसमें बताया गया था गोत्र के बारे में, विवाह के प्रकार, varn vyavastha, अन्य वर्ण, जाति व्यवस्था, संपत्ति, इन सब के बारे में इसी के अंदर वर्णन किया गया है और यही हम इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे गोत्र से कि गोत्र क्या होता है। तो देखिए, हिंदू धर्म में मुख्य रूप से ऐसा माना जाता है कि जो प्रत्येक हिंदू है वो किसी ना किसी एक ऋषि की संतान है। यानी ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी पर सबसे पहले क्या है, कुछ ऋषि आए। तो इस तरीके से ऐसा माना जाता है कि जो प्रत्येक हिंदू है ना वो किसी ना किसी एक ऋषि की संतान है, यानी वो उसके द्वारा उत्पन्न है, ठीक है। तो इन्हीं ऋषियों के नाम पर क्या किए गए, गोत्र निर्धारित कर दिए गए। हिंदू धर्म में सभी की उत्पत्ति मुख्य रूप से सात ऋषियों से मानी जाती है, इसीलिए शुरुआत में गोत्रों की संख्या कितनी थी, सात थी, ठीक है। भविष्य में जाकर इसके अंदर एक और गोत्र जोड़ा गया, कौन सा, अगस्त्य, ठीक है। और इस तरीके से गोत्रों की संख्या कितनी हो गई, आठ हो गई। समय के साथ साथ इन गोत्रों की संख्या बढ़ती गई और इन सब गोत्र व्यवस्था का प्रचलन कब से हुआ था, हजार ईसा पूर्व के बाद से हुआ है। तो मुख्य गोत्र कौन कौन से, देखिए अत्रि, भार, भृगु, गौतम, कश्यप, वशिष्ठ, विश्वामित्र और अगस्त्य। तो इस तरीके से आठ मुख्य गोत्र हैं, फिर इसके अलावा अलग अलग गोत्र हैं। तो ऐसा था कि ऐसा माना जाता है कि यह आठ ऋषियों के नाम है और इन्हीं ऋषियों की संतान है हर एक हिंदू, यानी इन्हीं आठ ऋषियों से शुरुआत हुई है किसकी, प्रत्येक हिंदू की। तो यही थी गोत्र व्यवस्था। गोत्र के नियम क्या थे, देखिए गोत्र के दो ही नियम थे सिंपल से। पहली चीज़ तो ये थी कि समान गोत्र के सदस्य आपस में विवाह नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसा माना जाता था कि वे आपस में क्या है, भाई बहन है। अब मान लीजिए एक उदाहरण के लिए हम अगस्त्य गोत्र को ले लें, ठीक है। तो इस स्थिति में अब मान लीजिए एक लड़का है, उसका गोत्र भी अगस्त्य है, और एक लड़की है, उसका गोत्र भी क्या है, अगस्त्य है, ठीक है। तो वो दोनों किसकी, अगस्त्य ऋषि की संतान हो गई। तो ये दोनों क्या हो गए, भाई बहन हो गए ना, इस वजह से आपस में क्या नहीं कर सकते, शादी नहीं कर सकते। तो इसी वजह से समान गोत्र में शादी नहीं की जा सकती। और साथ ही साथ विवाह के बाद क्या करना होता है, स्त्री को अपने पिता के गोत्र को बदलकर पति का गोत्र अपनाना पड़ता है। मान लीजिए एक व्यक्ति था जिसकी बेटी की शादी हुई, ठीक है, और एक दूसरा व्यक्ति है जिसके बेटे की शादी हुई, तो इनका जो गोत्र था वो अत्रि था, ठीक है, और इनका गोत्र क्या था, अगस्त्य था। तो अब जब ये लड़की यहाँ पर जाएगी तो ये पिता का गोत्र त्याग देगी, यानी अब इसका गोत्र अगस्त्य नहीं रहेगा बल्कि क्या हो जाएगा, अत्रि हो जाएगा, ठीक है। तो यानी लड़की को क्या करना पड़ेगा कि अपना गोत्र त्याग कर अपने पति का गोत्र अपनाना पड़ेगा। ये दो सिंपल से नियम है। आगे अगर हम देखें तो गोत्रों के आधार पर विवाह के प्रकार कौन कौन से थे, तो पहला था बहिर्विवाह। बहिर्विवाह का मतलब था कि एक गोत्र से दूसरे गोत्र में विवाह करने की पद्धति को बहिर्विवाह कहते थे। मान लीजिए अगस्त्य गोत्र से अत्रि गोत्र में विवाह कर दे तो ये बहिर्विवाह हो गया, ठीक है। यानी जब दो डिफरेंशिएबल गोत्र के अंदर क्या किया जाए, विवाह किया जाए, यानी अब डिफरेंशिएबल का मतलब हो गया कि अलग अलग गोत्रों के अंदर, ठीक है। अंतर्विवाह क्या होता था, अंतर्विवाह का मतलब है कि जब एक समान गोत्र कुल या जाति के लोगों में ही विवाह कर दिया जाए, जैसे अगस्त्य गोत्र के लोगों का व्यक्ति का अगस्त्य गोत्र की मान लीजिए लड़की से ही क्या कर दिया जाए, विवाह कर दिया जाए, तो वो क्या हो जाएगा, अंतर्विवाह। इसके अलावा एक और होता था जिसे बोलते थे बहुपति प्रथा। बहुपति प्रथा वह स्थिति थी जिसमें एक स्त्री के अनेक पति होते थे, ठीक है। तो अगर एक स्त्री के अनेक पति होते थे तो उसे बहुपति प्रथा कहा जाता था। और बहुपत्नी विवाह उसे कहा जाता था जिसमें एक ही पुरुष की अनेकों पत्नियां हुआ करती थी। आगे देखते हैं। इसी के साथ साथ देखिए आपको एक चीज़ याद रखनी है कि वो वाले जो विवाह थे ना, अभी जो मैंने आपको बताया वो गोत्र के आधार पर थे, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जानना। ये वाले विवाह इंपॉर्टेंट है, ये आपसे डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। और ये ब्राह्मणों द्वारा बनाए गए विवाह थे। तो ब्राह्मणों के अनुसार आठ प्रकार के विवाह होते थे। कितने प्रकार के? आठ प्रकार के। आपको मैं फिर से कह रहा हूँ कि ये ब्राह्मणों ने बनाए थे और वो गोत्र के आधार पर थे, जो अभी चार महीने पहले आपको बताया, ठीक है। तो विवाह के प्रकार कितने बनाए? आठ प्रकार के विवाह बनाए। देखिए पहला बनाया ब्रह्म विवाह, ठीक है। ब्रह्म विवाह क्या था कि भाई जो दोनों पक्षों की सहमति के साथ कन्या का विवाह करना है, क्या कहलाता था? ब्रह्म विवाह। आप इसे कैसे समझ सकते हैं कि वर्तमान दौर में जो अरेंज मैरिज होती है ना, उसी को बोला जाता था उस समय क्या? ब्रह्म विवाह। दूसरा होता था देव विवाह। देव विवाह क्या होता था कि भाई किसी धार्मिक अनुष्ठान के मूल्य के रूप में अपनी कन्या को दान दे देना देव विवाह कहलाता था। मान लीजिए पहले क्या होता था कि यज्ञ वगैरह कराया और उसी के बदले में अपनी कन्या को क्या कर दिया, दान कर दिया किसी को, तो उसे क्या कहते थे? देव विवाह कहते थे, ठीक है। फिर होता था अर्श विवाह। अर्श विवाह का मतलब होता था कि कन्या के माता पिता को कन्या का मूल्य यानी दहेज देकर कन्या से विवाह करना अर्श विवाह कहलाता था। अभी जैसे वर्तमान समय में हम देखें तो मान लीजिए लड़की पक्ष है और ये लड़का पक्ष है, तो लड़की वाले क्या करते हैं, लड़की भी देते हैं और दहेज भी देते हैं। जबकि पहले क्या होता था, पहले ऐसा होता था कि ये लड़की वाला घर है और ये लड़के वाले, ठीक है। तो इस स्थिति में ये इन्हें अपनी लड़की देते थे और ये इन्हें क्या करते थे, दहेज देते थे। यानी दहेज कौन देता था, लड़के वाले देते थे। अब ये दहेज किस रूप में देते थे, मुख्य रूप से गौ दान में, यानी गाय वगैरह दान करके। तो इसी को बोला जाता था अर्श विवाह। देखिए जिसमें क्या लिखा है कि कन्या के माता पिता को कन्या का मूल्य दे देना, यानी दहेज दे देना। तो किसे दहेज दे रहे हैं, कन्या के माता पिता को, और फिर कन्या से विवाह करा कर लेना क्या कहलाता था, अर्श विवाह कहलाता था। फिर होता था प्रजापत्य विवाह। प्रजापत्य विवाह में क्या होता था कि कन्या की सहमति के बिना उसका विवाह अभिजात्य वर्ग यानी उच्च वर्ग के वर से कर देना, यानी भले ही लड़की माने या ना माने पर उसका विवाह क्या कर देना, किसी उच्च वर्ग के लड़के के साथ कर देना क्या कहलाता था, प्रजापत्य विवाह कहलाता था। नेक्स्ट अगर हम देखें तो होता था गंधर्व विवाह। गंधर्व विवाह का मतलब क्या होता था कि परिवार वालों की सहमति के बिना जब वर और कन्या बिना किसी रीति रिवाज के आपस में शादी कर ले तो उसे गंधर्व विवाह कहा जाता था। वर्तमान में जिसे हम लव मैरिज कह देते हैं बेसिकली, जिसके अंदर कोई रीति रिवाज नहीं होता, लोग भाग के शादी कर लेते हैं, तो वही होता था क्या, गंधर्व विवाह। फिर होता था असुर विवाह। असुर विवाह क्या होता था कि भाई कन्या को खरीद कर उससे विवाह कर लेना असुर विवाह कहलाता था। फिर होता था राक्षस विवाह।
कन्या की सहमति के बिना उसका अपहरण करके ज़बरदस्ती उससे विवाह कर लेना राक्षस विवाह कहलाता था। और लास्ट होता था पैशाच विवाह, जिसमें कन्या की मदहोशी यानी उसके नशे में होने का फ़ायदा उठाकर उससे शारीरिक संबंध बना लेना और उसके बाद उससे विवाह कर लेना क्या कहलाता था, पैशाच विवाह। ठीक है, तो इन सब में से जो पहले के चार थे, पहले के चार कौन से, जो मैंने आपको ये वाले बताए, ब्रह्म विवाह, देव विवाह, अर्श विवाह और प्रजापत्य विवाह, इन्हें क्या माना जाता था, सही माना जाता था। ठीक है, जबकि बाकी के चार विवाह यानी गंधर्व, असुर, राक्षस और पिशाच विवाह, जैसा कि आपको नाम से भी पता चल ही रहा होगा, इन्हें क्या माना जाता था, गलत माना जाता था। ऐसा माना जाता था कि जो लोग ये आखिर के चार विवाह करते हैं ना, वे ब्राह्मण के नियमों का पालन नहीं करते और वह समाज से क्या है, अलग है। आगे अगर हम देखें तो हमें देखना है कि वर्णों की उत्पत्ति कैसे हुई, वर्ण क्या हुआ करते थे। तो देखिए ब्राह्मणों के अनुसार क्या हुआ कि भाई सभी वर्णों की उत्पत्ति ना ब्रह्मा जी के शरीर से हुई है, ठीक है, उनके विभिन्न अंगों से हुई है। इसको देखने से पहले एक बार आप ये समझ लें कि वर्ण होते क्या थे। तो उस समय जो हाँ, ब्राह्मण थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने समाज को ना अलग अलग हिस्सों में बांट दिया। ठीक है, कैसे बांटा, तो उन्होंने कहा कि भाई जितने भी लोग हैं ना, यानी जितने भी वर्ण हैं, ठीक है, उन सबकी जो उत्पत्ति है ना वो ब्रह्मा जी के शरीर के अलग अलग हिस्सों से हुई है। कैसे, तो देखिए ब्रह्मा जी के मुख से यानी मुंह से किसकी उत्पत्ति हुई है, ब्राह्मणों की। उनके कंधे और बाजुओं से किसकी उत्पत्ति हुई है, क्षत्रियों की। और नेक्स्ट उनकी जांघों से किसकी उत्पत्ति हुई है, वैश्यों की। और उनके पैरों से किसकी उत्पत्ति हुई है, शूद्रों की। तो इस तरीके से उन्होंने कहा कि ये चार वर्ण है, ठीक है, जिनके आधार पर उन्होंने क्या किया, समाज को बांट दिया। अब देखते हैं कि हुआ क्या। तो इन्होंने कौन से वर्ण बनाए, चार। पहला ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। और इन चार हिस्सों में क्या किया, समाज को बांट दिया। ठीक है, अब इन चार वर्णों के उन्होंने कार्य क्या क्या बताए, तो उन्होंने कहा कि भाई जो ब्राह्मण है ना वो क्या करेंगे, वो वेदों का अध्ययन करेंगे, यानी वेदों को पढ़ेंगे, यज्ञ करेंगे या यज्ञ करवाएंगे और भिक्षा मांग कर क्या करेंगे, अपना गुजारा चलाएंगे। ठीक है, जो क्षत्रिय थे, क्षत्रियों के लिए उन्होंने कहा कि इनका काम है शासन करना, युद्ध करना, न्याय करना, दान दक्षिणा देना, लोगों को सुरक्षा प्रदान करना, यज्ञ करवाना और वेद पढ़ना। वैश्यों के लिए उन्होंने कहा कि बाकी के जितने भी काम है नॉर्मल, जैसे कि कृषि हो गया, पशुपालन हो गया, व्यापार करना, वेद पढ़ना, यज्ञ करवाना, दान देना, ये सब वैश्यों के काम है। और लास्ट में जो शूद्र थे उन्होंने कहा कि तीनों वर्णों की सेवा करना किसका काम है, शूद्रों का, यानी जितने भी शूद्र हैं वो सब क्या करेंगे, वो तीनों वर्णों की सेवा करेंगे। तो इस तरीके से उन्होंने समाज को चार हिस्सों में बांट दिया। इन्हीं चार हिस्सों को क्या बोला गया, वर्ण बोला गया। तो अगर आपसे कोई पूछे कि वर्ण क्या होता है तो आप उसे बोलेंगे कि जब ब्राह्मणों द्वारा समाज को अलग अलग हिस्सों में बांट दिया गया तो उसी व्यवस्था को क्या कहा जाता था, वर्ण कहा जाता था या varn vyavastha कहा जाता था। अब इसी के साथ साथ क्या हुआ, देखिए ब्राह्मणों के अनुसार एक व्यक्ति की जो प्रतिष्ठा थी ना, यानी उसकी जो रिस्पेक्ट थी, ठीक है, वो उसके जन्म के आधार पर निर्धारित की जाती थी, ना कि उसकी योग्यता के आधार पर। कहने का मतलब है कि मान लीजिए आप बहुत ज़्यादा विद्वान हो, ठीक है, पर आप शूद्र के घर में पैदा हुए हो तो आपको अपनी विद्वानी दिखाने का मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि आप जहाँ पैदा हुए हो उस हिसाब से आपका काम क्या है, बाकी लोगों की सेवा करना। इसी कारण ये व्यवस्था विवादास्पद भी थी। ब्राह्मणों ने कुछ लोगों को इस व्यवस्था से बाहर माना, यानी कुछ तो ऐसे थे जिनको उन्होंने क्या किया, पूरी इस व्यवस्था से ही बाहर माना। उन्होंने कहा कि ये तो चार वर्ण में आते ही नहीं है। अब उनके अनुसार दो प्रकार के कर्म होते थे। कहने का मतलब है कि किस आधार पर उन्होंने बाहर माना, तो ये मैं आपको क्लियर करता हूँ। तो देखिए एक बार फिर से समझ लीजिए कि ब्राह्मणों ने क्या किया, समाज को चार हिस्सों में बांट दिया। कौन कौन से? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। उसके बाद उन्होंने क्या किया, एक कैटेगरी और बनाई जिसे उन्होंने अलग माना। अब किस आधार पर अलग माना ये मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए उन्होंने कहा कि भाई दो प्रकार के कर्म होते हैं। पहला होता है पवित्र कर्म। पहले पवित्र कर्म कौन से, जो चार वर्ग के लोगों द्वारा किए जाते हैं। यानी ये जो चार वर्ग थे ना, कौन कौन से, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, तो ये जो भी काम करते हैं ना ये पवित्र कर्म है। और इसके अलावा बाकी के जितने भी काम है वो सब क्या है, वो सब दूषित कर्म है। जैसे कि शवों को उठाना, यानी कोई व्यक्ति मर जाए तो उसका शव उठाना, अंतिम संस्कार करना, गंदगी की सफाई करना, ये सब क्या थे, दूषित कर्म थे। तो ऐसे सभी लोग जो दूषित कर्म किया करते थे उन्हें अस्पर्शीय घोषित कर दिया, यानी अनटचेबल, यानी जिसे टच नहीं कर सकते, अस्पर्शीय सुना होगा आपने, ठीक है, क्योंकि छुआछूत वगैरह चलता था उस समय। और इन अस्पर्शीय लोगों को क्या कहा जाता था, चांडाल कहा जाता था। तो कितने चार वर्ग हो गए और उनसे अलग एक वर्ग हो गया कौन सा, चांडाल का। चांडाल वो लोग थे जो कि दूषित कर्म किया करते थे और चार वर्ग के वो थे जो कि पवित्र कर्म किया करते थे ब्राह्मणों के अनुसार। अब चांडालों की स्थिति क्या थी, इन्हें उस समय अछूत माना जाता था, ठीक है। तो चांडालों के बारे में मुख्य रूप से वर्णन किसमें, मनुस्मृति में किया गया। मनुस्मृति मैंने अभी आपको शुरू में बताया था कि एक ग्रंथ है, ठीक है। तो इसमें क्या कहा गया है, देखिए मनुस्मृति के अनुसार चांडालों को क्या रहना पड़ता था, गांव से बाहर रहना पड़ता था। जो चार वर्ग थे वो गांव में रहते थे और इन्हें क्या रहना पड़ता था, गांव से बाहर रहना पड़ता था। उन्हें रात में गांव में आने जाने की आज्ञा नहीं थी, यानी वो रात में गांव में आ जा नहीं सकते थे, क्योंकि इन्हें ना देखना भी बुरा माना जाता था। तो ये रात में अचानक अगर किसी के सामने आ जाए तो वो व्यक्ति सोचता था कि वो क्या हो गया, दूषित हो गया, ठीक है। ये क्या करते थे, ये लोगों द्वारा फेंके गए बर्तन और चीज़ों का इस्तेमाल किया करते थे, ठीक है, यानी इनको अपनी चीज़ें रखने की भी आज्ञा नहीं थी, जो लोग फेंक देते थे ये उसका इस्तेमाल किया करते थे। मृत शवों से कपड़े उतार कर पहना करते थे, यानी कोई व्यक्ति मर जाता था तो उससे उतार कर कपड़े पहना करते थे। सभी शवों का अंतिम संस्कार इन्हीं के द्वारा किया जाता था। समाज में इन्हें क्या किया जाता था, अस्पर्शीय माना जाता था। चंडालों को निंदनीय नज़रों से देखा जाता था और उन्हें देख लेना भी क्या करता था, पाप समझा जाता था, ठीक है। तो ये हमने देखा मनुस्मृति में क्या लिखा है। इसके अलावा जो स्रोत है वो ये है कि एक चीनी बौद्ध भिक्षु थे फाशियन, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि भाई गांव में आने से पहले ना इन चांडालों को करताल बजाने पड़ते थे ताकि लोगों को उनके आने का पता चल जाए और वह सब अपने घर में चले जाए, क्योंकि उस समय के अनुसार चांडालों को देख लेना भी क्या होता था, पाप होता था। तो इस तरीके से पांच मुख्य वर्ग बना दिए थे इन्होंने। लिखने आपको चार ही हैं, एक एडिशनल था कौन सा, चांडाल का, ठीक है, जिसे अस्पर्शीय माना जाता था। दूषित कर्म के आधार पर बनाया गया था। चार वर्ग अच्छे कर्म करते थे, बाकी के वर्ग जो चांडाल वाला था वो दूषित कर्म करता था, ठीक है। सारा लॉजिक समझ आ गया होगा। देखिए वर्ग क्यों बनाए गए, क्योंकि ब्राह्मणों को ऐसा लगा कि अब जब लोग आपस में मिल रहे हैं ना तो कुछ ना कुछ तो इनके बीच में भेद होना चाहिए ताकि स्थिति अच्छे से चले। फिर उन्होंने एक अलग से चांडाल बना दिया दूषित कर्म करने के लिए, क्योंकि उनके हिसाब से कर्म दो प्रकार के होते थे। अब इसके बाद क्या हुआ, जातीय व्यवस्था की शुरुआत हुई। अब जातीय व्यवस्था की शुरुआत कैसे हुई, देखिए समय के साथ साथ अब कई लोग ऐसे सामने आने लगे जो कि ब्राह्मणों द्वारा बनाए गए varn vyavastha में समा नहीं पाए। यानी जो चार वर्ग उन्होंने बनाए ना, उसके अंदर वो कहीं फिट ही नहीं हुए, यानी ना तो वो ब्राह्मण में फिट हुए, ना वो शूद्र में फिट हुए, ना वैश्य में, ना क्षत्रिय में। तो इस स्थिति में उन्होंने क्या किया, ब्राह्मणों ने ना एक अलग से जाति व्यवस्था को बना दिया, ठीक है। और इन जातियों का निर्धारण किस आधार पर होने लगा कि वो काम कौन सा करते हैं। जैसे अभी भी आप देखते होंगे कि जातियाँ वगैरह होती हैं। तो समय के साथ साथ इन जातियों की संख्या बढ़ती गई और इनका निर्धारण भी जन्म के अनुसार किया जाता था। जैसे कि शिकारी हो गया, निषाद, निषाद किन्हें कहते हैं, जो जंगलों में रहते हैं लोग, कुम्हार हो गया, सुवर्णकार हो गया। तो इस तरीके से अलग अलग क्या बन गई, जातियाँ बन गई। और उस समय ऐसे जो लोग हुआ करते थे जो संस्कृत नहीं बोल पाते थे उन्हें मल्लेच कहा जाता था और हीन दृष्टि से उन्हें देखा जाता था। यानी उस समय संस्कृत बोलने वाला विद्वान होता था और जो संस्कृत नहीं बोल सकता था वो क्या होता था, अज्ञानी माना जाता था उसे, उसे हीन दृष्टि से देखा जाता था और क्या बोला जाता था, मल्लेच बोला जाता था। तो मैं एक बार फिर से तीनों चीज़ें क्लियर कर देता हूँ। देखिए varn vyavastha बनाई गई ताकि क्या हो सके, समाज के अंदर स्थिति सामान्य रह सके, नियम बनाए गए। फिर उन्होंने उससे अलग जो दूषित कर्म करते थे उन्हें चांडाल बना दिया। और आगे जाकर जब और ज़्यादा लोग आने लगे, अलग अलग काम शुरू होने लगे, तो ब्राह्मणों के सामने और ऐसे लोग आए जो कि उस व्यवस्था में फिट नहीं हो रहे थे। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, जाति व्यवस्था को बना दिया, जो कि varn vyavastha से क्या थी, बिल्कुल अलग थी। तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो नीचे कमेंट कीजिए, I will definitely give you answer. आगे देखते हैं, नेक्स्ट था संपत्ति पर अधिकार। अब ये सब व्यवस्थाएं जानने के बाद ये जानना ज़रूरी है कि भाई कौन कितना अमीर था, किस पे कितने संसाधन थे, किस पे कितनी संपत्ति थी, ठीक है। तो संपत्ति पर अधिकार से अभिप्राय ये है कि भाई समाज के लोगों में आपस में उपलब्ध संसाधन कैसे थे, यानी किसके पास कितने अधिकार थे। तो संपत्ति पर अधिकार का अध्ययन दो आधारों पर किया जा सकता है, पहले लैंगिक आधार पर, दूसरा वर्ण के आधार पर। वर्ण जो मैं अभी मैंने आपको बताए। तो लैंगिक आधार पर देखते हैं पहले। तो लैंगिक आधार पर देखा जाए तो पिता की जो जायदाद होती थी ना, उस पर सभी पुत्रों का बराबर का अधिकार होता था। सबसे बड़े पुत्र को संपत्ति का विशेष भाग दिया जाता था, यानी जो सबसे बड़ा पुत्र होता था उसे थोड़ा सा ज़्यादा दिया जाता था। माता पिता की संपत्ति पर पुत्री का कोई अधिकार नहीं होता था उस समय। स्त्री के विवाह के दौरान जो उसे उपहार मिलते थे उसे क्या कहते थे, स्त्रीधन। यानी शादी के दौरान जो एक लड़की को गिफ्ट्स वगैरह दिए जाते थे उसे स्त्रीधन बोलते थे। और इस पर स्त्री का यानी उस लड़की का पूरा अधिकार होता था और इस स्त्री धन पर पति का कोई अधिकार नहीं होता था। तो बाय चांस अगर आपसे एक नंबर में कोई ये पूछ ले कि स्त्री धन क्या होता है, तो ये वो गिफ्ट्स वगैरह यानी उपहार होते थे जो एक स्त्री को शादी के दौरान दिए जाते थे। और पत्नियों द्वारा उस समय गुप्त रूप से धन इकट्ठा क्या करना क्या किया जाता था, गलत माना जाता था। यानी ऐसा माना जाता था कि धन इकट्ठा करना पति से छुपाकर क्या होता है, गलत होता है। वर्ण के आधार पर अगर हम देखें तो कौन कौन से चार वर्ण बताया अभी मैंने? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, और एक और होता था कौन सा? चांडाल, ठीक है। तो वर्ण के आधार पर संपत्ति के बंटवारे में अत्यधिक विभिन्नता थी। शूद्रों के पास, जो कि सबसे नीचे थे, केवल एक ही कार्य था, वो था तीन वर्णों की सेवा करना, इसीलिए क्या हुआ करते थे? गरीब होते थे। ब्राह्मण और क्षत्रिय सबसे धनवान हुआ करते थे, क्योंकि ब्राह्मणों की समाज में विशेष स्थिति थी और क्षत्रिय शासन कार्यों में लगे होते थे। वैश्यों के पास अनेक कार्यों का चुनाव होता था, यानी वो चाहे तो वो किसानी कर सकते हैं, व्यापार कर सकते हैं, जो चाहे वो कर सकते हैं। तो इस स्थिति में उनकी स्थिति क्या होती थी? उनके कार्यों के अनुसार होती थी। जैसे कि मान लीजिए जो किसान होते थे वो गरीब हुआ करते थे, जबकि व्यापारी क्या होते थे? अमीर होते थे। संपत्ति के मामले में अगर हम देखें तो चांडालों की स्थिति क्या थी? बहुत ज़्यादा खराब हुआ करती थी, क्योंकि वह दूसरों द्वारा त्यागी गई चीज़ों पर क्या रहते थे? निर्भर रहते थे। तो इस तरीके से हो गया वर्ण के आधार पर। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपको सब कुछ बिल्कुल अच्छे से क्लियर होगा। अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो नीचे कमेंट कीजिए। बाकी के सभी पार्ट्स देखिए, पार्ट वन, पार्ट टू, आपको बाकी के जितने भी पार्ट्स हैं सबका लिंक ऊपर आई बटन नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नोट्स भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए ऐसी और वीडियोस और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह के लिए। सब्सक्राइब कीजिए चैनल को ऐसी और वीडियोस के लिए, और एक लाइक छोड़कर जाइए क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है ऐसी और वीडियोस बनाने के लिए। Thank you.